हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel I am AutoCAD में। मैंने आप लोगों को पिछले लेक्चर में फॉर्मेट टूल बार से लीडर कमांड बताया था कि आप लीडर कमांड का यूज़ कैसे और किस तरीके से कर सकते हैं अपने Drawing बनाते समय। आज के लेक्चर में मैं आप लोगों को क्विक लीडर का कमांड बताऊंगा। ये लीडर कमांड के जैसे ही है, लेकिन इसमें हमको बहुत सारे नए नए ऑप्शंस मिल जाते हैं। क्विक लीडर कमांड का यूज़ करने के लिए सबसे पहले हम एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। मान लो मैंने ये ऐसा एक रेक्टेंगल बना लिया। उसके बाद आपको क्विक लीडर कमांड यूज करने के लिए जो उसका शॉर्टकट होता है वो होता है एल और ई। एल ई एंटर करने से आपको पूछेगा स्पेसिफाई फर्स्ट लीडर पॉइंट और दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट। इस तरीके से हम अभी हमने जो एरो बनाया उसमें टेक्स्ट एनोटेट के लिए नहीं पूछा। जो लीडर कमांड होता है उसका शॉर्टकट की एल ई ए होता है और क्विक लीडर का shortcut command only L E होता है। तो जैसे ही आप कीबोर्ड से एल ई एंटर करेंगे तो एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। तो एल ई एंटर करने के बाद हम एस एंटर करते हैं तो हमारे पास ऐसा एक लीडर सेटिंग का विंडो ओपन हो जाता है। यहाँ पे हमारे पास अभी दो एनोटेशन और लीडर लाइन एंड एरो है। एनोटेशन में देख लेते हैं कि हमारे पास क्या क्या है। जैसे कि एनोटेशन में अभी नन में टिक है तो यहाँ पे एनोटेट या टेक्स्ट लिखने के लिए नहीं दे रहा है। एक बार देख लेते हैं, जैसे एनोटेशन ये नन है और ये ओके कर दिया। तो मैंने यहाँ पे हेड लिया एरो के लिए इस तरीके से, और आप देख सकते हैं कि चार पॉइंट के बाद यहाँ पे डायरेक्ट कमांड से हम बाहर आ गए और यहाँ पे एनोट लिखने के लिए हमको नहीं पूछा। वापस से हम एल ई एंटर करते हैं और एस एंटर करते हैं। अब मैं यहाँ सबसे पहले एम टेक्स्ट कर देता हूँ। एम टेक्स्ट करने के बाद यहाँ ओके कर देते हैं। अब हम एरो हेड लिए, ये देखिए चार पॉइंट करने के बाद आपको पूछ रहा है enter first line of annotation text. ये मैं लिख देता हूँ फर्स्ट लाइन, फिर मैं एंटर करता हूँ, फिर सेकेंड लाइन लिखने बोलता है ये, और डबल एंटर करके मैं कमांड से बाहर आ गया और ये हमारे पास ऐसा एनोटेशन या टेक्स्ट लिखा हुआ मिल गया। अगर आपको इसको एडिट करना है तो आप डबल क्लिक करेंगे इस पर तो आप इसको एडिट कर सकते हैं।
वैसे ही आपको एरो को एडिट करना है तो एरो पे डबल क्लिक करेंगे तो एरो को एडिट कर सकते हैं। अदरवाइज आपको कुछ नया नया लीडर स्टाइल और भी चेक करना है वो हम यहाँ से भी कर सकते हैं। ये मैंने एल ई एंटर किया, एस एंटर किया। अब देख लेते हैं कि यहाँ पे कॉपी एंड ऑब्जेक्ट का क्या ऑप्शन है। ये लीडर जैसे ही है, ये मैं कॉपी एंड ऑब्जेक्ट में कर दिया, ओके कर दिया। एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन और ये चार, चार पॉइंट लिखते ही बोलता है सेलेक्ट एन ऑब्जेक्ट और टू कॉपी। तो हम यहाँ पे एक टेक्स्ट जो है सेलेक्ट कर लेते हैं। तो क्या हुआ, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो टेक्स्ट को हमने सेलेक्ट किया कॉपी के लिए वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे राइट अप हो गया। और देख लेते हैं क्या ऑप्शन है हमारे पास। L E enter, S enter, tolerance, block reference. ये टॉलरेंस मैंने आपको बताया था कि हमको लीडर के जैसा है, इसमें पहले से ही ज्योमेट्री टॉलरेंस ऑप्शंस हैं। ब्लॉक रेफरेंस, अगर ऑटोमेटिकली आपके पास कोई ब्लॉक बना है उसको एंटर करना है तो ब्लॉक को हम ओपन कर सकते हैं। वैसे ही एम टेक्स्ट में जाएंगे अगर, हमारे पास यहाँ पे एनोटेट रीयूज करने के ऑप्शन मिल जाते हैं। जैसे रीयूज नेक्स्ट, इसको सेलेक्ट करते हैं, एंटर फर्स्ट लाइन और ये दूसरा लाइन और डबल एंटर, ये हमारा आ गया। अब फिर से हम एल ई कमांड लेते हैं। आप देख सकते हैं कि जो हमने कमांड जो लिया था सेटिंग में, जो हमने सेट किया था रीयूज करंट, तो वो वापस से करंट लिखा हुआ आ रहा है। यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं उसको, तो ये मैंने चेंज कर दिया, I M A C A D कर दिया, एक ऐड कर दिया। वापस से हम सेटिंग में जाते हैं और हम देख सकते हैं कि हमारे पास क्या क्या ऑप्शन है। ये फॉर्मेट टेक्स्ट का ऑप्शन आता है एक, इसमें क्या करेगा कि ये सॉरी फ्रेम टेक्स्ट आता है, तो फ्रेम फ्रेम कर देगा हमारे टेक्स्ट पे, ये ऐसा ये फ्रेमिंग कर देगा उस पर, चारों साइड से रेक्टेंगल में क्लोज कर देगा। और देख लिया हमारे पास क्या सेटिंग्स है। ऑलवेज लेफ्ट जस्टिफाई, अगर ये करते हैं तो ये हमेशा लेफ्ट की तरफ जस्टिफाई करेगा, लेफ्ट साइड से।
तो ये देखिए इस टाइप से ये लेफ्ट साइड से हो गया, पहला लाइन का लेफ्ट, ये दूसरे लाइन का लेफ्ट। पहले ये ऐसा था। वापस से देख लेते हैं हमारे पास क्या ऑप्शन है। और प्रमोट विड्थ का ऑप्शन आता है, हम टेक्स्ट का विड्थ दे सकते हैं, नन करेंगे और एम टेक्स्ट में रहेगा तो यहाँ से हम उसका विड्थ ले सकते हैं ऐसा। तो टेक्स्ट का विड्थ का ऑप्शन आ जाएगा आपको। हम अभी रीयूज करंट में बना रहे हैं तो ये हमने एक बार लिख दिया है तो ऑटोमेटिकली अब वही वही बार बार रिपीट होगा। हमको वापस से बार बार टेक्स्ट लिखने की जरूरत नहीं है, जो हम एक बार लिख दिए हैं वही बार बार हमारे पास आते जाएगा जैसे जैसे हम पॉइंट्स लेंगे। ये नन वाले ऑप्शन में था टेक्स्ट के। उसके बाद हम देख लेते हैं कि लीडर लाइन और एरो में क्या है। लीडर लाइन एंड एरो में हमारे पास एस पी लाइन का ऑप्शन मिल जाता है और ये नंबर ऑफ पॉइंट्स, हम कितने बार पॉइंट्स दे के सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे तीन कर दिया और ये ओके कर देते हैं। अब यहाँ से हम पॉइंट लेते हैं, ये एक बार पॉइंट सेलेक्ट किया, दो बार और ये तीन बार। उसके बाद ये हमारा स्पेसिफाइड टेक्स्ट विड्थ बोल रहा है, ये हमने चार एंटर कर दिया। फर्स्ट लाइन लिखने बोल रहा है टेक्स्ट का, ये मैंने फर्स्ट लाइन लिख दिया। सेकंड लिखने बोल रहा है, हम ये सेकंड लिख दिए और एंटर करके बाहर आ गए। तो इस तरीके से आप चार पॉइंट तीन पॉइंट में आपको अगर एरो चाहिए, लीडर चाहिए आपका, वो मिल जाएगा आपको। एस पी लाइन चाहिए साथ में तो एस पी लाइन मिल जाता है। एल ई एंटर एस करने के बाद यहाँ पे स्ट्रेट या एल ई ले सकते हैं। वैसे यहाँ पे अलग अलग क्लोज क्लोज फील्ड्स के हमारे पास ऑप्शन है कि आपका एरो हेड का टाइप कैसा होना चाहिए, डॉट वाला चाहिए तो आप डॉट वाला ले सकते हैं ऐसा। ये है एंगल कांस्टेंट, आपका फर्स्ट सेगमेंट और सेकंड सेगमेंट का एंगल क्या होना चाहिए वो। अभी जैसे ये फिफ्टी फोर्टी फाइव पे है, मान लो ये फोर्टी फाइव पे रखते हैं इसको हम। सेकंड एंगल को हम यहाँ से फोर्टी फाइव ही रखते हैं, इसको स्ट्रेट लाइन कर देते हैं एंगल के लिए, और ये हम इसको चार नंबर ऑफ पॉइंट्स में कर देते हैं, ये ओके कर देता हूँ। तो ये हमारा पहला लाइन बनेगा, इसका हम आर्थो ऑफ कर देते हैं। अब देखिए जैसे ही मैंने एरो हेड के लिए पॉइंट लिया, दूसरे पॉइंट के लिए जैसे ही मैं कर्सर को ऊपर करता हूँ तो ये पैंतालीस डिग्री एंगल में ले लिया। वापस इसको बढ़ाऊंगा वापस से तो पैंतालीस डिग्री एंगल में ये एक्ट कर रहा है वैसा।
एक पॉइंट मान लो ये लिया, ये पैंतालीस पे है। अब दूसरा देख लेते हैं, दूसरा भी हमने पैंतालीस एंगल पे लिखा था। देखो ये हमारा ये जो लाइन है बेस लाइन, वहां से ये पैंतालीस, ये नब्बे, ये एक सौ पैंतीस ऐसा, तो यहाँ ऊपर की ओर लिए। तीसरे के लिए हमने कोई एंगल नहीं हमारे पास, उसको कैसे भी हम ले जा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सीधा सीधा अपने को टेक्स्ट विड्थ लिखने बोल दिया, टेक्स्ट विड्थ कर दिए और यहाँ पे हमको एनोटेशन का फर्स्ट लाइन और सेकेंड लाइन लिख दिए, डबल एंटर करके एग्जिट हो गए। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम क्विक लीडर का सेटिंग करके भी बना सकते हैं। अभी ये प्रमोटेड विड्थ में था तो ये हटा देते हैं, तो डायरेक्ट हमको कोई विड्थ नहीं पूछेगा, हम डायरेक्ट लिख पाएंगे। लीडर एनोटेशन में मैंने आपको बता दिया है अलग अलग। अटैचमेंट में ये होता है टेक्स्ट का टॉप में लिखना है आपको, मिडिल में लिखना है, इस तरह बॉटम ऑफ the top. तो यह जैसे हम कर देते हैं middle of the multi text, ये middle of the multi text कर देते हैं मल्टी लाइन टेक्स्ट का, और ये ओके कर देते हैं। ये हम फर्स्ट पॉइंट लिए, दूसरा पॉइंट लिए, तीसरा हम ऐसा ले लेते हैं। उसके बाद फर्स्ट लाइन बोल रहा है, हमने विड्थ को हटा दिया अभी, तो हमको विड्थ नहीं पूछा, I am enter किया, सेकेंड लाइन लिख दिया हमने अपने टेक्स्ट का, मल्टी टेक्स्ट का, डबल एंटर कर दिया। तो देखिए यहाँ पे ये middle of the multi line text आया। ये देखो पहले ये हमारा बॉटम आ रहा था तो ये मिडिल आने लगा। वैसे उसमें देख लेते हैं और क्या क्या ऑप्शन है। एल ई एंटर करना है, एस एंटर करना है। ये एक ऑप्शन है अंडरलाइन बोथ बॉटम लाइन। तो यहाँ पे देख लेते हैं हम, तो हम देख लेते हैं कि कैसा आता है। ये एल ई एंटर किया मैंने, एक पॉइंट सेलेक्ट किया, दो, तीन और ये चौथा और ये चौथा। यहाँ पे टेक्स्ट लिखने बोल रहा है फर्स्ट लाइन, और ये सेकंड लाइन लिख दिया मैंने, डबल एंटर कर दिया। अब देखेंगे कि बॉटम में, टेक्स्ट के बॉटम में ऐसा एक बॉटम लाइन बना दिया है। तो फ्रेंड्स आप इस तरीके से क्विक लीडर में जाके एल ई एंटर करने के बाद, एस एंटर करने के बाद सेटिंग का यूज कर सकते हैं। यहाँ पे अलग अलग ऑप्शंस हैं, ये टॉप है, वैसे ही लीडर लाइन एरो का मैंने बता दिया। फर्स्ट सेगमेंट सेकंड सेगमेंट में आप एंगल फिक्स कर सकते हैं, ये आप चूज कर सकते हैं अलग अलग टाइप के एरो हेड्स।
वैसे आप एस पी लाइन और स्ट्रेट लाइन भी सिलेक्ट कर सकते हैं। नंबर ऑफ मैक्सिमम पॉइंट कितने डालने हैं ये सिलेक्ट कर कर देते हैं। मैं ये तीन कर दिया। ये आप एनोटेशन में आप किस तरीके से लिखना चाहते हैं, विड्थ से दे के लिखना है, ऑलवेज लेफ्ट जस्टिफाई करना है, फ्रेम करना है टेक्स्ट को तो कर सकते हैं। एम टेक्स्ट कॉपी टेक्स्ट जैसा चाहे आपको नन कर देंगे तो आप टेक्स्ट लिखने के लिए ऑप्शन नहीं आएगा, सिर्फ एरो बना पाएंगे। ये जो यूज नेक्स्ट और यूज करंट, ये आप थोड़ा समझ लीजिए क्योंकि इसमें थोड़ा कंफ्यूजन आएगा आपको। जैसे रीयूज करंट, रीयूज करंट में जैसे हमने अभी जो टेक्स्ट लिखा है वही यूज होगा, एक दो तीन, ये ऑटोमेटिकली जो हमने करंट लिखा था ना अभी, तो रीयूज करंट में ऑटोमेटिकली लिखा आएगा बार बार, हमको नया टेक्स्ट लिखने की जरूरत नहीं है। एल ई एंटर किया, एक पॉइंट दो पॉइंट और तीन पॉइंट में ये टेक्स्ट आ गया, क्योंकि नंबर ऑफ लिमिट्स पॉइंट का तीन रखा है मैंने। अब फिर से अब हम L E enter S enter लेते हैं। अब मान लो रीयूज नेक्स्ट करें तो सबसे पहले हम एक पॉइंट दो और तीस तीसरे में आपको लिखने बोलेगा पहले I M enter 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 बाहर, अभी आ गया रीयूज नेक्स्ट। अब वापस से हम जैसे एल ई एंटर लिए तो ये हमारा जो लिखा था हमने वही चीज लिखा हुआ आ गया, रिपीट हुआ। ये देखो I am A CAD, पहले हमारा I am AutoCAD था। फ्रेंड्स इस तरीके से आप ये क्विक लीडर कमांड का यूज कर सकते हैं। इसमें आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे ऑप्शंस सेटिंग में मिल जाते हैं। आप इसको जैसा चाहे वैसा अपने हिसाब से, रिक्वायरमेंट के हिसाब से सेट कर सकते हैं। बाकी तो मैंने आपको बताया था कि आपको अगर कलर चेंज करना है तो आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके यहाँ से बाई लेयर में जाके कलर चेंज कर सकते हैं इस तरीके से। तो फ्रेंड्स ये है हमारा क्विक लीडर ऑप्शन। और एक और इम्पोर्टेंट इसमें ऑप्शन होता है हमारा कि इसमें जब हम क्विक लीडर में या लीडर में जब भी हम बनाते हैं तो हमारा एरो और टेक्स्ट अलग अलग होता है। तो मान लो जैसे ये मैंने बनाया, अगर मैं इसको टेक्स्ट को सिलेक्ट करके अगर मूव करूं वो लाइन के साथ तो मूव हो रहा है, लेकिन अगर मैं लाइन को मूव करता हूं तो हमारा टेक्स्ट मूव नहीं होता है। जैसे यहाँ पे ये मैंने जैसे इसको सिलेक्ट किया, अभी मैंने क्या किया, टेक्स्ट का टेक्स्ट को पिक करके मैंने मूव किया एक प्लेस से दूसरे प्लेस, तो ये मूव हो गया। मान लो अगर मैं लाइन को सिलेक्ट करूं और लाइन को सिलेक्ट करता हूं और लाइन को मूव करता हूं तो हमारा टेक्स्ट मूव नहीं होता है। तो उसके लिए एक ऑप्शन होता है क्विक लीडर अटैच, जिसका शॉर्टकट की होता है क्यू एल क्यू एल ए टी लिखेंगे तो क्विक लीडर अटैच आ जाता है, क्यू एल ए टी लिखेंगे तो क्विक लीडर अटैच आ जाता है। अब मुझे बोल रहा है सेलेक्ट लीडर, सेलेक्ट एनोटेशन। अब देखते हैं हम यहाँ पे, तो यहाँ पे भी अभी अटैच नहीं हुआ है, हमारा अलग अलग है, लेकिन ये लाइन के साथ जब हमारा टेक्स्ट को ले जा रहे हैं तो ये अलग अलग ऐसा चल रहा है। क्विक लीडर अटैच भी आप यूज कर सकते हैं क्यू एल ई टी लिखने से। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप क्विक लीडर कमांड यूज कर सकते हैं। अगले लेक्चर में मैं आप लोगों को मल्टी लीडर कमांड के बारे में बताऊंगा, उसमें भी कुछ कुछ सेटिंग्स है वो देख लेंगे हम। तो आगे के वीडियो लेक्चर्स के लिए आप मेरा I am AutoCAD YouTube channel subscribe कर लीजिए और बेल आइकॉन बटन को प्रेस कर लीजिए। जैसे ही मेरा कोई नया वीडियो अपलोड होगा मेरे चैनल में तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा।